तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वालो कि आपके आपके OPPO A77 स्मार्टफोन के अंदर LED नोटिफिकेशन इनेबल कर सकते हो यह काफी इनेंस कर देता है आपके स्मार्टफोन के लुक और यह काफी जबरदस लगता है देखने में जब आपको कोई नोट इसे जाएगा या फिर आप आपका स्मार्टफोन चार्जिंग को लगा होगे तो यह गलो करने आला है और यह काफी जबरदस लगता है देखने में तो दोस्तो इसी प्रकार का mobile related content daily upload होता रहता है हमारे चैनल पर तो like share subscribe कर लिजा हमारे चैनल को start कर लेते हमारी यह बेतरे दोस्तो जैसी आप ओपन करते हो ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है इसके बाद दोस्तो यहाँ पर आपको दो बार एगरी के उपर क्लिक करना है इसका नाम क्या हूँ आपको वीडियो में देखनी के लिए मिल जाएगा आपको सबसे पहले main settings के अंदर चले जाना है और यहाँ पर Permation के उपर क्लिक करके इंडिवेंडpaykur कंड्रोल के ओपर क्लिक करना है और दोस्तो यहाँ पर आपको कई सारे पोन में अलगалग YouTube सेटींस मिल जाएगा दोस्तो यहाँ पर जाना है अपको और यहाँ पर Age इसको आँ करने यहाँ प्र करक याँ सब को आपको अलाव कर देना है तो दोस्तो इसके बाद आपको सिंपली बैक चले जाना है और यहाँ पर आपको दोस्तो नोटिफिकेशन ऐसे दे देना है इसको इनेबल करके इसको इनेबल कर देना है यहाँ पर अलाव कर देना है तो दोस्तो इसके बाद आपको सिंपली न तो दोस्तो यहाँ पर देख सकते हो settings से सक्सेस्पूली आ चुका है तो दोस्तो इसके बाद आपको simply back चले जाना है और एप settings के अंदर चले जाना है एप settings के अंदर जैसे ही जाते हूँ यहाँ पर first number के option पर click करना है तो दोस्तो आपको कब चाहिए notification आती है तब चाहिए charging के वक चाहिए calling के वक चाहिए music सुनते है कही पर भी आप select कर सकते हो यहाँ पर मैं simply notification के वक कर लेता हूँ इसको और यहाँ पर allow कर देंगे दोस्तो इसको और back चले जाएंगे तो दोस्तो यहाँ पर भी allow करके यहाँ पर back का button आपको क्लिक करके OK कर देना है तो दोस्तो यहाँ पर आपको अलाओ कर देना है यहाँ पर यह पुछरे आपको screen आप चाहिए ay or on चाहिए यहाँ पर हम simply third wall option क्लिक कर देंगे जो कि यह on, off दोनों भी चाहिए सो दोस्तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है उसके बाद इसेव के option पर click करना है और first number के option पर click कर देना है सो दोस्तो यहाँ पर वे सी थोड़ी सी add आएगी उसके बाद जो setting यह वो successfully save हो जाएगी सो दोस्तो यहाँ पर आप simply देख सकते हो सेटिंग से उसकस्पूली आ चुका है, इसके बाद आपको simply back चले जाना है और lightning settings के अंदर चले जाना है, सो दोस्तों यहाँ पर आपको simply enable करेंको देना है, उसके बाद यहाँ पर आपको enable not support के ऊपर क्लिक करके adjust मैनियूली के ऊपर क्लिक करना है ゃ सो दो कर सकते हो एसके बाद आपको बढ़ा लेता हुँ हो दोस्तो इसकेhaba क्या करना है यहाओ से नीचे चले जाए लाइटिंग प्लेश्मेंट में उसके उपर क्लिक करते हैं जैसी around a notch only के उपर क्लिक करना है तो दोस्तों यहाँ पर around a notch only आ चुका है, तो दोस्तों इसके बाद आपको simply age thickness जितने बढ़ाने होगी उतने आप simply बढ़ा सकते हो, तो दोस्तों यहाँ पर हम को simply कुछ भी नहीं करना है, उसके बाद नीचे चले जाना है, यहाँ पर हम simply देख सकते हो, आपको कई सरे option देखने के लिए मिल जाते हैं, इसमें से आपको follow के उपर क्लिक करना है, यहाँ पर जैसी में कर रहा हूँ, वहाँ वैसी आपको simply करना है, इसके बाद दोस्तों lightning mode में आपको देखने के लिए मिल जाता है, अगर आपकी charging 50 से less हो जाती है, तो यह उसके उसके बंद हो जाएगा, यहाँ पर हमको continuously चाहिए, तो वह भी continuously भी रख सकते हो, यहाँ से आपको नीचे चले जाएंगे, यहाँ पर देखो दोस्तों rainbow style कितना बड़ीया लग रहा है, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको कई सारे color द पसनाता है, तो वह simply आप simply रख सकते हो, तो दोस्तों अगर आपको two color रखने होगे, तो वह भी आप simply रख सकते हो, तो दोस्तों अगर आपको three colors रखने होगे, तो आप simply उसे भी रख सकते हो, तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, जो हमारे three colors से वह भी नेवल हो चुके, सो दोस्तो यहाँ पर मैं rainbow style select कर लेता हूँ बहुत ही बढ़िया दिखता है दोस्तो यहाँ पर देख सकते हो आप rainbow style काफी बढ़िया दिखता है यहाँ पर देख सकते हो दोस्तो काफी अच्छा लगता है rainbow style देखने के लिए spectrum भी दिखा दू दोस्तो आपको मैं यहाँ पर द क्रेटिसंस दूस्2019 का सबस्क्राइब करतीत हैं यहा अपकover करेंगे करने के छोभी सेटिक्स क्लिक्स कर लिए और ङहां पर इसा दिखेंगार किना क्लिक्स करना हुगा, पर तो यहां पर उस यहां दिखेंगा। तो दोस्तो इसके बाद आपको save के उपर क्लिक करके first number के option पर क्लिक करना है, यहाँ पर थोड़ी से add दिखाई जाएगी, उसके बाद यह प्री में save हो जाएगा, तो दोस्तो इसी प्रकार से LED notification इनेबल कर सकते हो आपके phone में, अगर आपको यह app इंस्टॉल करनी होगी, तो स simply install कर लेना है, और वो सारी process इसके अंदर आप simply कर सकते हो, जो मैंने process आपको सीकाई है, तो दोस्तों मिलते हैं अगली उडियो में, तब तक के लिए, बाई!